15 में पांच आधार बताए गए हैं। कौन कौन से? धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग एवं जन्म स्थान। ये पांच आधार बताए गए हैं। नमस्कार दोस्तों, प्रकाश क्लासेस में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, कल हम लोगों ने मूल अधिकारों की क्लास को स्टार्ट किया था और जो मूल अधिकारों का बैकग्राउंड है उसमें हमने ये समझा था कि हमारे मूल अधिकार को छः कैटेगरीज में बांटा गया है। अनुच्छेद 14 से 32 तक कुल छः कैटेगरीज में हमारे मूल अधिकार दिए गए हैं। पूरा जो मूल अधिकारों से संबंधित भाग 3 है वो अनुच्छेद 12 से 35 तक है। उसमें 14 से 32 तक मूल अधिकार दिए गए हैं। उनमें पहली जो कैटेगरी थी अनुच्छेद 14 से 18, जिसको हमने कहा था समानता का अधिकार। इस समानता के अधिकार में कुल मिला के 14, 15, 16, 17 और 18 इतने हमारे अधिकार समानता के अधिकार से संबंधित हैं। आज इन सभी अधिकारों को हम अलग-अलग समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, जो हमारा अनुच्छेद 14 है, इस अनुच्छेद 14 में क्या लिखा हुआ है? इसमें कहा गया है कि विधि के समक्ष समता एवं विधियों का समान संरक्षण। मतलब ये हुआ है कि कानून की नज़र में सभी लोग बराबर होंगे, सभी समान होंगे कानून की नज़र में, और कोई भी व्यक्ति कानून से बढ़कर नहीं है। ये कहा गया अनुच्छेद 14 में, विधि के समक्ष समता। और इसका दूसरा पॉइंट है विधियों का समान संरक्षण। मतलब जो जिस लेवल का है, जिस समानता का है, उसके साथ उसी लेवल की विधि लागू की जाएगी। यह है विधियों का समान संरक्षण। जैसे अगर किसी जिले के जिलाधिकारी को जो अधिकार प्राप्त हैं तो सभी जिले के जिलाधिकारियों को वही अधिकार प्राप्त हैं, लेकिन वो अधिकार आम पब्लिक को प्राप्त नहीं होते, क्योंकि जिलाधिकारियों का अलग स्तर है तो उनके लिए अलग स्तर के अधिकार हैं। आम पब्लिक अलग स्तर की है तो उनको अलग स्तर के अधिकार हैं। ये होता है विधियों का समान संरक्षण। ये दिया गया है अनुच्छेद 14 में। सिंपल शब्दों में अगर समझने की कोशिश करें तो कानून की नज़र में सभी बराबर हैं, ये कहा गया है अनुच्छेद 14 में। और इसी से निकल के आता है हमारा विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ। ये जो विधि का शासन है ये दिया था प्रोफेसर डाइसी ने, प्रोफेसर डाइसी। तो अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि विधि के शासन का सिद्धांत किसने दिया, तो वो थे प्रोफेसर डाइसी। अगला हमारा आ जाता है अनुच्छेद 15। अनुच्छेद 15 में पांच आधार बताए गए हैं। कौन-कौन से? धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग एवं जन्म स्थान, ये पांच आधार बताए गए हैं। धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग एवं जन्म स्थान, इन आधारों पर किसी भी व्यक्ति के साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो ये अनुच्छेद 15 में कहा गया है कि जैसे मान लिया अगर धर्म के आधार पर बात करें तो भारत चूंकि धार्मिक रूप से विविध देश है, तो एक धर्म के व्यक्ति के साथ दूसरे धर्म का व्यक्ति किसी भी सार्वजनिक जगह का प्रयोग करने से भेदभाव नहीं करेगा, चाहे वो सार्वजनिक होटल हो या सार्वजनिक पार्क हो। तो इनका प्रयोग करने के लिए इन पांच आधारों पे कोई भी विभेद नहीं किया जाएगा। धर्म हो चाहे जाति हो, इन आधारों पे तो भारतीय समाज काफ़ी बटा हुआ है, तो समानता लाने के लिए इन आधारों का प्रतिषेध किया गया है। फिर आ जाता है हमारा अनुच्छेद 16। अनुच्छेद 16 में कहा गया है अवसर की समानता। अवसर की समानता का मतलब ये होता है कि जो लोक नियोजन होते हैं, लोक नियोजन का मतलब सरकारी नौकरियों वगैरह, लोक नियोजन जो सरकारी नौकरियां होती हैं उनमें भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता होगी। मतलब ये होता है कि अगर कोई व्यक्ति उस प्रक्रिया में पीछे रह रहा है तो उसको आगे लाने का पर्याप्त प्रावधान किया जाएगा अवसर की समानता में। और इसी का एक भाग आता है जिसमें कहा गया है अगर किसी समुदाय का सरकारी नौकरियों में पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है तो सरकार उस समुदाय के लिए आरक्षण की व्यवस्था कर सकती है। जो अनुच्छेद 16 है इसी में कहा गया है ताकि अवसर की समानता सुनिश्चित हो सके। अनुच्छेद 17 में कहा गया है अस्पृश्यता की समाप्ति, अनटचेबिलिटी। जो अस्पृश्यता है ये भारतीय समाज में किसी से छुपी हुई बात नहीं है, ये प्राचीन काल से ही हमारे यहाँ भेदभाव का एक तरीका रहा है अस्पृश्यता। तो जब भारत आज़ाद हुआ तो चूंकि भारत एक लोकतांत्रिक देश बना, एक संवैधानिक प्रक्रिया के तहत स्थापित होने वाला देश था, तो उसमें इस अस्पृश्यता को जब तक समाप्त ना किया जाए तब तक समावेशी विकास की अवधारणा को पूरा नहीं किया जा सकता था। तो इस वजह से अनुच्छेद 17 में एक बात कही गई कि अस्पृश्यता को समाप्त किया जाता है और इसका किसी भी रूप में आचरण, चाहे इतिहास का हवाला दिया जाए या फिर आर्थिक संसाधनों का हवाला दिया जाए, इसका किसी भी रूप में आचरण क्या माना जाएगा, अपराध माना जाएगा।
और इस अनुच्छेद को लागू कराने के लिए, मतलब जो अपराध माना जाएगा तो उस अपराध के लिए दंड की भी व्यवस्था की जाएगी। तो इसके लिए एक एक्ट पारित किया गया था, civil rights protection act. Civil rights protection act, ये एक्ट पारित किया गया था अस्पृश्यता की समाप्ति से संबंधित। और इसके अलावा एक एक्ट और पारित किया गया, S C S T atrocities act, S C S T atrocities act 1989। तो S C S T atrocities act में ये कहा गया कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति व्यक्ति का शोषण करता है तो वो एक गैर जमानती अपराध माना जाएगा। इससे क्या हुआ, हमारे समाज में समानता को स्थापित करने में काफ़ी मदद मिली। एक अनुच्छेद 18 शामिल किया गया, इसमें कहा गया उपाधियों की समाप्ति। जब अंग्रेज थे और उससे पहले जब हमारे यहाँ राजे महाराजे होते थे, वो भी अपने अधीनस्थों को कई तरह की उपाधियाँ देते थे, जैसे राणा, राउत, महाराजा, ये सब तरह की उपाधियाँ देते थे। इससे होता यह था, समाज में एक असमानता की खाई क्रिएट हो जाती थी। कुछ समुदाय जिनको एक विशेष उपाधि मिली हुई है वो अपने आप को ऊपर समझते थे और जिनको कोई उपाधि मिली हुई नहीं है वो अपने आप को नीचे समझते थे। तो ये जो असमानता की खाई है, इसको पाटने के लिए हमारे संविधान निर्माताओं ने संविधान में एक अनुच्छेद शामिल किया, अनुच्छेद 18, और इसमें उपाधियों की समाप्ति की बात कही गई। लेकिन दो अपवाद इसके रखे गए, एक शिक्षा और सेना, यानी कि शिक्षा और सेना से संबंधित उपाधियों को छोड़कर शेष उपाधियों को समाप्त किया जाता। शिक्षा से संबंधित उपाधि की अगर बात करें, पीएचडी, जैसे ही किसी व्यक्ति को पीएचडी मिलती है वो व्यक्ति अपने आगे डॉक्टर लगा सकता है, तो ये एक उपाधि है। तो शिक्षा और सेना से संबंधित बाकी सभी प्रकार की उपाधियों को अनुच्छेद 18 के तहत समाप्त घोषित किया गया, जिससे कि हमारे समाज में एक समानता स्थापित हो सके। तो ये था पूरा हमारा समानता का अधिकार। इस समानता के अधिकार में अनुच्छेद 14 में कानून के समक्ष सभी बराबर हैं। अनुच्छेद 15 में कहा गया है कि पांच आधार बताए गए हैं, धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग और जन्म स्थान। इन पांच आधारों पर किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा और सार्वजनिक जगहों का प्रयोग करने से नहीं रोका जाएगा। अनुच्छेद 16 में कहा गया है अवसर की समानता। जो लोक नियोजन है यानी कि सरकारी नौकरियां हैं, उन सरकारी नौकरियों में सभी को अवसर की समानता होगी। अनुच्छेद 17 में उपाधियों का अस्पृश्यता का अंत किया गया है कि किसी भी स्तर की अस्पृश्यता, चाहे वो निम्न स्तर की हो चाहे उच्च स्तर की हो, चाहे किसी भी स्टाइल से की गई हो, चाहे इतिहास का हवाला दिया गया हो, कोई भी जो स्टाइल अपनाया गया हो, वो सब क्या है, अपराध है और इसके लिए कानून भी बनाए गए हैं। अनुच्छेद 18 में समानता को स्थापित करने का एक और प्रयास किया गया और जितनी भी तरह की उपाधियां देने की प्रथा थी उन सभी उपाधियों को समाप्त कर दिया गया, सिर्फ शिक्षा और सेना से संबंधित उपाधियों को छोड़कर। तो ये था हमारा समानता का अधिकार। अगली क्लास में हम अपना स्वतंत्रता का अधिकार पढ़ेंगे और इसको आप नोट कर लीजिए। धन्यवाद।